हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope दोस्तों आप बहुत अच्छे होंगे, पूरी तरह से एंजॉय कर रहे होंगे The Hundred Mens लीग के मैचेस को। तो इसी लीग का पांचवा मुकाबला हम लेकर आए हैं इस वीडियो में। बात करेंगे कि इस मैच में कौन सी टीम जीतने वाली है। टीमों के नाम है Birmingham Phoenix और London Spirit, और दोनों ही टीम्स का ये दूसरा मैच होने वाला है। हर टीम एक एक मैच अभी तक खेल चुकी है। इस वीडियो में हम मेंस का मैच और विमेंस का मैच दोनों की बात करेंगे। तो विमेंस के मैच के साथ करते हैं शुरुआत। जो मैच खेला जाएगा शाम को साढ़े सात बजे सत्ताईस जुलाई का ये मुकाबला रहेगा। और ये जो मैच होगा दोस्तों, ये होगा लॉर्ड्स के ऐतिहासिक मैदान पर। चलिए सबसे पहले इसी वेन्यू की बात कर लेते हैं। तो कुल मैचेस अभी तक इस मैदान पर खेले गए हैं चवालीस, जिसमें से 25 मुकाबले जीती है वो टीम जिसने पहले बैटिंग की और 18 मैच वो टीम जिसने दूसरी बैटिंग की। स्कोरिंग पैटर्न पर अगर नजर डाली जाए तो 150 से नीचे का स्कोर 12 बार, 150 से 169 11 बार, 170 से एक सौ नवासी सात बार और 190 के ऊपर का स्कोर 14 बार देखने को मिला है। यानी कि हाई स्कोरिंग मुकाबला होने के चांसेस यहाँ पर बढ़ जाते हैं। इसके बाद बात आती है वेन्यू के एवरेज स्कोर की, जो कि 171 है और हाईएस्ट स्कोर यहाँ का दो सौ सैंतीस है और लोवेस्ट स्कोर यहाँ का 78 रन का है भाई। इसके अलावा बात कर लेते हैं इस वेन्यू पर खेले गए पिछले तीन मैचेस की। तो ये तीनों मैच इसी लीग के मैच हैं जो पिछले साल खेले गए थे 2023 में। 11 अगस्त को जो मैच हुआ था London Spirit और नॉर्दर्न सुपर चार्जर्स के बीच, जिसे London Spirit की टीम हार गई थी। इसके पहले जो मैच हुआ था 9 अगस्त पर, यहाँ पर भी London Spirit की टीम हार गई थी। और इसके पहले जो मैच हुआ था 2 अगस्त 2023 को, इस मैच में भी London Spirit की टीम हार गई थी। यानी कि ये वेन्यू अभी तक London Spirit के लिए पनौती रहा है। देखना होगा इस मैच में कैसे कमबैक करना चाहेंगे भाई। और अगर यहाँ स्पिनर्स और पेसर्स का हम कंपैरिजन करें तो वो भी बिल्कुल एक तरफा चलता है। सात विकेट तीन मैचों में मिले हैं स्पिनर्स को और तेईस विकेट मिले हैं तीन मैचों में पेसर्स को। यानी कि ये मैदान पेसर्स के लिए हमेशा से एक जड़ी बूटी का काम करता है। तो चलिए भाइयों, अब देख लेते हैं दोनों ही टीम्स का हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या कहता है। तो अभी तक कुल मैचेस इनके हुए हैं तीन, और तीनों के तीनों मैच वैसे तो जीते हैं London Spirit ने। वहीं अगर पिछले पांच मुकाबलों की बात करी जाए तो Birmingham Phoenix ने अपने पिछले पांच मुकाबले गंवाए हैं, कुछ पिछले साल के और इकलौता मुकाबला इसी लीग का। और London Spirit ने अपने पिछले पांच में से तीन मैच जीते हैं, इंक्लूडिंग इसी लीग का पहला मैच। इसके बाद अब बात कर लेते हैं दोनों ही टीम्स के प्लेयर्स की। तो सबसे पहली खिलाड़ी है सोफी डिवाइन। तो भाइयों ये ऐसी खिलाड़ी हैं जो अभी आउट ऑफ फॉर्म भले ही है, बट जब ये चलती हैं तो पूरे के पूरे मैच को पलट के रख देती हैं। इसीलिए इनके बारे में मैं 50-50 श्योर रहूंगा। हो सकता है इस मैच में धमाकेदार चल जाएं या हो सकता है कुछ ना कर पाएं। इसके बाद आती हैं सूजी बेट्स। खिलाड़ी ये भी बहुत अच्छी हैं। काफी लंबे टाइम पहले उन्होंने अड़तीस फोर्टी थ्री जो रन्स बनाए थे, लेकिन पिछली कुछ पारियों से ऐसा कुछ नहीं कर पाई हैं। अभी आउट ऑफ फॉर्म चल रही हैं। उम्मीद करेंगे इस मैच में ये फॉर्म में वापस आ जाएं। अगली खिलाड़ी हैं एलिस पेरी।
तो बर्मिंघम को अगर ये मैच जीतना है तो इनका चलना बहुत ज़रूरी हो जाता है बॉस। होने को ऑलराउंडर है। बॉलिंग में भी देखा जाए तो पिछले तीन मैचेस में सात विकेट लिए हैं, खास करके इस मैच में पंद्रह रन देकर छह विकेट जो लिए थे। अपने असली अंदाज में, अपने असली फॉर्म में इनको लौटना पड़ेगा, तभी काम बन पाएगा। इसके बाद आती हैं एमी जोन्स, जो कि वर्ल्ड की बेस्ट विकेट कीपर हैं मेरे पॉइंट ऑफ़ व्यू से। आई I mean mean, अगर हम विमेन्स प्लेयर की बात करते हैं तो। बट इनके साथ परेशानी यह है कि इनका स्ट्राइक रेट थोड़ा सा कम रहता है। फ़िलहाल पिछले चार मैचों से ये भी फॉर्म से बाहर हैं तो we hope इस मैच में शायद इनका कमबैक हो जाए। इसके बाद है फ्रेन विल्सन। कुछ ना कुछ स्कोर बनाती रहती हैं, बीस, तीस, पचपन, पंद्रह। तो इन पर भी आँखें टिका कर रखिएगा। तीन पारियाँ गुजर चुकी हैं, बल्ले से कुछ बड़ा कारनामा देखने को नहीं मिल पाया है। बट we expect कि इस मैच में कमबैक करना चाहिए, बढ़िया खेलना चाहिए। इसके बाद आती है अगली खिलाड़ी फ्रेन विल्सन। हमेशा एक जैसे फॉर्म में रहती है, पंद्रह, बीस, तीस, पचपन। पिछले चार मैचेस से इनका स्कोर जो है ये घटता चला जा रहा है। पहले इन्होंने पचपन बनाए, फिर तीस, फिर बीस, फिर पंद्रह। भरोसा किया जा सकता है, बट फिफ्टी फिफ्टी। एना स्मेल की बात कर लेते हैं, जिनकी पिछली दो पारियों को अगर इग्नोर किया जाए तो इसके पहले अट्ठासी रन की पारी और उनतालीस की पारी देखने को मिली थी। तो इस तरीके से इनको फ़िलहाल प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता है, बस उम्मीदें की जा सकती हैं कि कुछ अच्छा कर दिखाएँ। अगले खिलाड़ी की बात कर लेते हैं, चैरिस पेवली। बॉलिंग ऑलराउंडर हैं, पिछले पाँच मुकाबलों में चार विकेट्स इन्होंने चटकाए हैं। बैटिंग में कुछ खास अभी तक नहीं कर पाई हैं पिछले पाँच मैचेस में। तो ये पिछले पाँच मैचेस में ले चुकी हैं कुल मिलाकर सात विकेट्स। बॉलिंग में काफ़ी स्ट्रांग है तो टीम के बॉलिंग डिपार्टमेंट को कहीं ना कहीं इनसे काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिल सकता है इस मैच में। इसके बाद अगली बॉलर आती हैं इजी वोंग, जिन्होंने लास्ट मैच में तीन विकेट चटका दिए हैं बीस रन देकर तो इनका भी कॉन्फिडेंस काफ़ी हाई होगा। इस मैच में इन पर नज़र रखी जा सकती है। इसके बाद एक और बेहतरीन गेंदबाज की बात कर लेते हैं, केटी लेविक। इन्होंने भी पिछले पाँच मैच में सात विकेट्स लिए हैं। फ़िलहाल पिछले मैच में एक विकेट इन्होंने लिया था पंद्रह रन देकर। और आखिरी खिलाड़ी की बात कर लेते हैं एमली आर्लट। सबसे शानदार आंकड़े इनके सभी गेंदबाजों से अगर कंपेरिजन किया जाए तो पिछले छह मुकाबलों में ये कुल मिलाकर ले चुकी हैं नौ विकेट्स और ये जो दो विकेट लिए थे पिछले मैच में इन्होंने लिए थे। तो इनसे भी उम्मीद की जा सकती है कि इस मैच में ये टीम की तरफ़ से खास साबित हो सकती है भाई। चलिए दोस्तों, ये थी टीम Birmingham Phoenix. अब बात कर लेते हैं London Spirit की टीम की। सबसे पहले बात कर लेते हैं जॉर्जिया रेडमैन की। परमानेंट फॉर्म में बनी हुई है, पिछली पारियाँ भी यही बताती हैं, 45, 25, उनतालीस, तेईस, अड़तीस, इकतीस बॉल में 45 रन बनाकर एक तगड़ी शुरुआत दे दी थी अपनी टीम को पिछले मैच में। इसके बाद अगली खिलाड़ी है मैग लेनिंग, जिनके बल्ले से पिछली तीन चार पारियों में भले ही कुछ खास देखने को नहीं मिला हो, लेकिन ये खिलाड़ी बहुत टैलेंटेड है। पिछले मैच की अगर इनकी बात करी जाए तो सिर्फ़ एक गलत शॉट खेलकर ये आउट हो गई। आशा है कि इस लीग में जल्द ही कमबैक करेंगी। इसके बाद आती है भाई साहब हेदर नाइट, जिन्होंने पिछले मैच में अपनी टीम को हारते हारते सामने वाली टीम के जबड़े से जीत निकालकर 31 बॉल में पैंसठ रन ठोक दिए थे। पूरा मैच सदर्न ब्रेव की टीम के हाथ में जा चुका था दोस्तों, तब कमबैक कराया हेदर नाइट ने। इसके अलावा और भी अगर इनके आंकड़े आप देखेंगे तो गजब के यहाँ पर आपको स्टेट्स दिखाई देते हैं। बिल्कुल भरोसा कीजिए, इस मैच में भी इनके चलने का चांस बना रहेगा। इसके बाद है एरिन बर्न्स। बैटिंग तो ये बढ़िया कर ही लेती हैं, इसके अलावा विकेट्स भी ये काफ़ी अच्छे झटक लेती हैं। इनको मैं अपने लैंग्वेज में कहूँ तो इंडिया का दीप्ति शर्मा का रिप्लेसमेंट हम इनको मानते हैं। और पिछले मैच में इन्होंने दो विकेट्स जो लिए थे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट विकेट्स थे। तो इन पर भरोसा कीजिए, इस मैच में इनका चलने का चांस भी रह सकता है। इसके बाद है डेनियल गिब्सन। ये ज़रूर टीम के लिए थोड़ा सा चिंता का विषय बनी हुई है। कुछ खास अभी तक दोनों डिपार्टमेंट्स में ये कंट्रीब्यूट नहीं कर पाई है। फ़िलहाल के लिए इनको वीडियो में स्किप करते हैं, आगे चलते हैं, अगले खिलाड़ी की बात कर लेंगे चार्ली डीन। तो माना कि पिछले मैच में कोई खास गेंदबाजी नहीं कर पाई, 40 रन दिए, कोई विकेट इनको नहीं मिला। बट इनके साथ एडवांटेज काफ़ी सारे हैं, बैटिंग बहुत अच्छी कर लेती हैं, काफ़ी अच्छी अच्छी पारियाँ आप इनकी देख सकते हैं। इसके अलावा कई मैचेस, कई टूर्नामेंट्स इन्होंने इंग्लैंड को अपने दम पर जिताए हैं, तो मैं इन पर भरोसा रखूँगा, इस मैच में इनसे उम्मीद की जा सकती है। इसके बाद आती है सैरा ग्लेन। आंकड़े गजब के हैं, चार विकेट उन्नीस रन देकर, एक विकेट चौदह रन देकर, तीन विकेट सोलह रन देकर, काफ़ी कुछ यहाँ पर अच्छा दिखाई देता है। तो भले ही पिछले मैच में नहीं चल पाई, लेकिन होप इस मैच में कुछ कमाल डेफिनेटली ये कर सकती हैं। इसके बाद है तारा नॉरिस। इनके भी आंकड़े बिल्कुल ज़ीरो ज़ीरो दिखाई देते हैं, कोई विकेट इनको नहीं मिल पाया पिछले पाँच मैच में, तो इनके बारे में मैं कुछ नहीं कहूँगा। अगले खिलाड़ी की बात कर लेते हैं सोफी मुनरो। पिछले चार मैचों में ये मिलाकर ले चुकी हैं सात विकेट्स। पिछला मैच कुछ खास नहीं रहा, चौंतीस रन देकर सिर्फ़ एक विकेट इनको मिला था, लेकिन इसके पहले के आंकड़े बताते हैं कि काबिलियत इनमें भी है, उम्मीद रहेगी इस मैच में चलने की। आगे बढ़ते हैं, एवा ग्रे की बात कर लेते हैं। पिछले पाँच मुकाबलों में इन्होंने भी सिर्फ़ चार विकेट लिए हैं। तो दोस्तों ये थी टीम London Spirit. अब हम चलते हैं इस पूरी एनालिसिस के बाद फाइनली हमारे वर्डिक्ट यानी कि प्रेडिक्शन की तरफ़। तो दोस्तों according to Abhimanyu sir and his work, इस मैच में हमारा सपोर्ट रहने वाला है टीम London Spirit की तरफ़। जी हाँ दोस्तों, इस मैच को London Spirit की टीम जीत सकती है और इस प्रेडिक्शन में किसी भी फेरबदल के लिए, किसी भी चेंज के लिए आपको सलाह दूँगा कि हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके रखें और मैच के दौरान लगातार उस ग्रुप पर एक्टिव बने रहिएगा। चलिए अब चलते हैं मेंस वाले मैच की तरफ़। सेम मैदान, सेम तारीख, सेम टीम है, सिर्फ़ समय बदलेगा। रात के 11 बजे ये मुकाबला खेला जाना है, 27 जुलाई का ही मैच है। सीधे चलते हैं दोनों ही टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड देख लेते हैं। तो भाइयों दोनों टीम्स अभी तक आमने सामने भिड़ी हैं तीन बार और तीनों मैच जीते हैं Birmingham Phoenix की टीम ने। London Spirit अभी तक बर्मिंघम से एक भी मैच नहीं जीत पाई। वहीं पिछले पाँच मैचेस की अगर हम बात कर लेते हैं तो दो मुकाबले जीते हैं Birmingham Phoenix ने और अपने पिछले पाँच मुकाबलों में से सिर्फ़ एक मैच जीत पाई है London Spirit की टीम। चलिए दोस्तों प्लेयर्स की बात कर लेते हैं, दोनों ही टीम के हमारे सामने ये रहे। तो पहले खिलाड़ी हैं अन्यूरिन डोनाल्ड। इनकी पिछली पाँच पारियों का स्कोर देख सकते हैं आप सामने, कोई बड़ा कारनामा ये नहीं कर पाए हैं पिछले पाँच मैचों में। इसके बाद है ऋषि पटेल, इनके भी पिछले पाँच मैच कुछ खास नहीं रहे हैं। इसके बाद आते हैं खास खिलाड़ी यानी कि मोइन अली। यूँ तो ऑलराउंडर है लेकिन बैटिंग के लिए ये स्पेशली जाने जाते हैं और 103 रन, उनसठ रन इस तरीके की पारियाँ इनकी दिखाई देती हैं। तो इन पर नज़र बनाकर रखना है इस मैच में।
ये अच्छे साबित हो सकते हैं। इसके बाद है लाइम लिविंग स्टोन नहीं चल पाए हैं पिछले दो चार मैचेस से, लेकिन इन पर मैं तो भरोसा रखूँगा, खिलाड़ी ये अद्भुत हैं। किसी भी मैच में कमबैक कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं इनके लिए। तो इस मैच के लिए मैं कहूँगा कि हाँ इन पर भरोसा किया जा सकता है। इसके बाद आते हैं बेहतरीन ऑलराउंडर जैकब बेथल। बैटिंग में भी उतना ही कंट्रीब्यूशन देते हैं जितना ये बॉलिंग में देते हैं। पिछले पाँच मैचों में कुल मिलाकर छह विकेट्स ले चुके हैं। इसके अलावा कुछ अच्छी पारियाँ भी इन्होंने खेली हैं। तो ऐसे खिलाड़ी तो भाई टीम के लिए बहुत कीमती होते हैं। मैं भरोसा रखूँगा इस मैच में इन पर। इसके बाद आते हैं डैन माउसली। पिछली तीन पारियों को इग्नोर कर दीजिए, उसके पहले देखिए साठ रन, अड़सठ रन। तो समझ जाइए खिलाड़ी ये भी बड़ा है। सितारे गर्दिश में नहीं तो क्या इस मैच में उम्मीद करेंगे कि अपने फॉर्म में भी भाई वापस लौट सकता है और पुराने अंदाज में कोई बेहतरीन सी पारी खेल सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नज़र डाल लेते हैं सीन अबॉट। गजब के बॉलिंग फिगर्स के साथ यहाँ पर आपके सामने पेश करता हूँ मैं। पिछले मैचेस में देखिए भाई तीन विकेट, पाँच विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, कमाल का बॉलर है। पिछले छह मैचेस में ले चुके हैं तेरह विकेट, तो इन पर तो नज़र रखनी है, भरोसा भी रखना है इस मैच के लिए। इसके बाद अगले खिलाड़ी हैं बेनी हॉविल। कोई खास आंकड़े नज़र नहीं आते हैं, फ़िलहाल के लिए स्किप करते हैं, आगे चलते हैं, टॉम हेल्म की बात कर लेते हैं। इनका भी परफॉर्मेंस पिछले पांच छह मैचेस में कुछ खास देखने को नहीं मिला है। अभी एक दो मैच और इन पर नज़र रखते हैं, फिर इनकी बात करेंगे किसी वीडियो में। और इसके बाद आते हैं the great Tim Southee, ज़बरदस्त विकेट टेकर, हर मैच में दो विकेट तीन विकेट लेने ही होते हैं। पिछले पाँच मुकाबलों में ले चुके हैं नौ विकेट्स, तो इनको नोट कर लीजिए। इस मैच में इनके ऊपर भी बड़ी ज़िम्मेदारी रहेगी और इनसे उम्मीदें भी पूरी रहेंगी। इसके बाद आते हैं एडम मिन, जिन्होंने पिछले पाँच मैचों में सात विकेट लिए हैं। मतलब ऐसा दिखाई दे रहा है भाई कि ये टीम है ना बॉलर्स से भरी पड़ी हुई है, अच्छे अच्छे बॉलर्स इनके पास है, तो नो डाउट टीम की वजनदारी यहाँ से बढ़ जाती है। लेकिन अब अगर हम नजर डालें London Spirit की टीम पर, तो यहाँ पर भी कुछ सूरमा हमें दिखाई देते हैं। सबसे पहले तो शुरुआत कर लेते हैं एडम रोजिंगटन से। इनकी भी पिछली तीन पारियाँ कुछ खास नहीं रही हैं, लेकिन इसके पहले की पारी देखकर आप समझ जाइए कि खिलाड़ी ये भी जबरदस्त है। तो मैं तो चाहूँगा कि इस मैच में इनकी तरफ से कुछ बड़ा कमाल देखने को मिले। इसके बाद आते हैं the consistent man Daniel Lawrence. दोनों ही जगह कुछ ना कुछ कमाल करके दिखा देते हैं। स्कोर हमेशा लगभग मेंटेन रहता है, अड़तीस, सत्रह, सत्ताईस, बत्तीस। इसके अलावा हर मैच में इनको एक एक दो दो विकेट्स भी निकालने होते हैं। साथ ही साथ इनकी इकोनॉमी भी काफी अच्छी है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनको भी नोट कर लीजिए। इस मैच में इनकी तरफ से कुछ अच्छा देखने को मिल सकता है। इसके बाद आते हैं डी बी ड्रुमंड। इन पारियों को देखकर ऑब्जर्व किया जा सकता है और उम्मीद की जा सकती है कि ऐसा कुछ कारनामा इस मैच में कर दो यार भाई। लेकिन बर्मिंघम के बॉलिंग अटैक के सामने इन सभी के ऊपर एक बड़ी ज़िम्मेदारी बन जाती है। तो अगले खिलाड़ी की बात कर लेते हैं मिकेल काइल। शानदार खिलाड़ी है, भले ही यहाँ पर ये तीन पारियों के फिगर्स कुछ खास दिखाई नहीं देते हो, लेकिन चौथा फिगर देखकर आप समझ जाइए कि किस लेवल का ये खिलाड़ी है। कभी भी किसी भी मैच में ये धांसू पारी खेल सकता है, इस पर कोई शक नहीं। मैं भरोसा करूँगा इस मैच में इनसे उम्मीद की जा सकती है।
इसके बाद आते हैं रवि बोपरा, जो कि एक बेहतरीन ऑलराउंडर हैं। दोनों जगह पर अपना कंट्रीब्यूशन देते रहते हैं। पिछली पाँच पारियों में इनकी दो हाफ़ सेंचुरीज देखने को मिलती है। इसके अलावा एक छत्तीस रन की पारी दिखाई देती है। बॉलिंग भी इनकी ठीक ठाक ही है। हर मैच में एक एक विकेट लेते रहते हैं और लगभग छह के आसपास इनकी इकोनॉमी रहती है। तो इनको भी ले लेते हैं टीम में, बढ़िया खेल सकते हैं ये। इसके बाद आते हैं शिमरॉन हेटमेयर, जिनको बड़ा ही अरसा हो चुका है कुछ अच्छी बड़ी सी पारी खेलकर दिखाए हुए। तो इस मैच में ही कुछ बड़ा कारनामा कर दिखाओ यार भाई। आगे चलते हैं, अगले खिलाड़ी की बात कर लेते हैं, आंद्रे रसेल। बॉलिंग भी ठीक करते हैं, बैटिंग भी ठीक करते हैं, बस इनके साथ सिस्टम वही रहता है कि चले तो अच्छे खासे और ना चले तो कोई बात ही नहीं। तो इनके बारे में फिफ्टी फिफ्टी। इसके बाद आते हैं लियम डॉसन, एवरेज प्लेयर हैं और फॉर्म भी लगभग ऐसी है, एक पारी अच्छी दिखाई देती है बैटिंग में और बॉलिंग में कुछ खास यहाँ पर नहीं दिखता है। इसके बाद ओली स्टोन, तो इन दोनों खिलाड़ियों का यहाँ पर मैं कोई प्रेडिक्शन नहीं देने वाला हूँ, एक दो मैचेस में इनको भी देख लेते हैं फिर इनकी बात करेंगे। इसके बाद आते हैं नैथन एलिस, हर मैच में एक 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 विकेट यहाँ पर दिखते हैं। इकोनॉमी ठीक ठाक कही जा सकती है, कोई बहुत ज्यादा खास नहीं। और आखिरी खिलाड़ी हैं टीम के डेनियल वॉरेल, जिन्हें पिछले चार मैचेस में कोई भी विकेट नहीं मिल पाया है। तो चलिए दोस्तों, सब कुछ देख लिया, सारे फिगर्स हमने देख लिए। अब बात कर लेते हैं प्रिडिक्शन क्या होगा इस मैच का। तो इस मैच में भी हमारा सपोर्ट रहने वाला है London Spirit की टीम के लिए। हाँ जी, I know थोड़ा सा शॉकिंग हो सकता है, रिकॉर्ड वाइज परफॉर्मेंस वाइज यहाँ पर बर्मिंघम काफी हैवी दिखाई दे रहा था, बट स्टिल कुछ पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर London Spirit के साथ हमारा सपोर्ट रहने वाला है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको शेयर कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां से हमारा ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। इस लीग के सारे मैचेस के प्रेडिक्शन आपको यहां पर मिलने वाले हैं। जल्द मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.